नमस्ते। Sapno ke se Din पाठ के यहाँ पर प्रश्नोत्तर हैं जो कि वन टू सिक्स हैं और ये है आपका Part-1। Part-1 जिसमें आपका पहला प्रश्न है, कोई भी भाषा आपसी व्यवहार में बाधा नहीं बनती, पाठ के किस अंश से यह सिद्ध होता है? तो इसका जो आंसर है कि Sapno ke se Din पाठ में लेखक श्री गुरदयाल सिंह जी बताते हैं कि बचपन में उनके आधे से अधिक जो साथी थे वो हरियाणा या राजस्थान से व्यापार के लिए आए परिवारों से संबंधित थे और उनके कुछ शब्द सुनकर के लेखक व उसके अन्य साथियों को हँसी आ जाती थी। बहुत से शब्द समझ में नहीं आते थे, किंतु जब वे सब मिलकर खेलते थे तब सभी को एक दूसरे की बातें खूब अच्छी तरह समझ में आ जाती थीं। पाठ के इसी अंश से यह बात सिद्ध होता है, होती है कि कोई भी जो भाषा है वो आपसी व्यवहार में बाधक नहीं होती और उसे आसानी से एक दूसरे समझ लेते हैं। प्रश्न हमारा दूसरा है, पीटी साहब की शाबाश फौज के तमंगों से क्यों लगती थी? तो इसका आंसर है, पीटी साहब प्रीतम चंद बहुत ही कड़क इंसान थे, सख्त थे। उन्हें किसी से ना हंस, न किसी ने ना हँसते देखा, न किसी की प्रशंसा करते हुए। सभी छात्र उनसे भयभीत रहते थे। वे मार मार कर बच्चों की चमड़ी तक उधेड़ देते थे। छोटे छोटे बच्चे यदि थोड़ा सा भी अनुशासन भंग करते तो वे उन्हें कठोर सजा देते थे। ऐसे कठोर स्वभाव वाले पीटी साहब बच्चों के द्वारा गलती ना करने पर अपनी चमकीली आँखें हल्के से झपकाते और उन्हें शाबाश कहते। कभी-कभी ऐसा मौका आता कि जब वे अच्छा करते थे पीटी तो उन्हें वे शाबाश बोलते थे। उनकी यह शाबाश बच्चों को फौज के सारे तमंगों को जीतने के समान लगती थी। तो मतलब जब उन्हें शाबाश मिलती थी पीटी सर से तो तब उन्हें लगता था कि हमने फौज के सारे मेडल जीत लिए हैं। प्रश्न नंबर हमारा थर्ड है, नई श्रेणी में जाने और नई कॉपियों और पुरानी किताबों से, नई कॉपियों और पुरानी किताबों से आती विशेष गंध से लेखक का बालपन क्यों उदास हो उठता है? इसका आंसर है, नई श्रेणी में मतलब नई कक्षा में जाने का विद्यार्थियों को विशेष शौक होता है। उन्हें वहाँ नए नए अध्यापक मिलते हैं जो उन्हें नई नई किताबें पढ़ाते हैं, जिस कारण उनमें उमंग और उत्साह छलकता प्रतीत होता है। लेकिन लेखक का मन क्या होता था कि नई कक्षा में जब वे जाते तो उनका मन उदास हो जाता है। उसके बाल मन के उदास होने का कारण क्या है? आप देखिए कि लेखक जब गरीब परिवार का था और उसके परिवार की जो आर्थिक स्थिति थी वो ठीक नहीं थी। वह नई किताबें खरीद नहीं सकता था, उसे नई कॉपियों अवश्य मिल जाती थी, लेकिन हेड मास्टर साहब उसके लिए अन्य लड़कों द्वारा पढ़ी हुई पुरानी किताबों का प्रबंध कर देते थे। इन पुरानी किताबों में से विशेष प्रकार की गंध आती थी जो उसके बाल मन को उदास कर देती थी। जो मतलब नई कॉपियों और पुरानी किताबों से ऐसी जो स्मेल आती थी वो उसके बाल मन को उदास कर देती थी, तो उनकी पढ़ने में रुचि नहीं होती थी। दूसरा कारण क्या था कि लेखक की जो उदासी का दूसरा कारण है, अगली कक्षा की कठिन पढ़ाई को लेकर के वे चिंतित रहते थे। नए मास्टरों द्वारा मारपीट का भी भय उन्हें सताता था और उसके विद्यालय के मास्टर पीटते पीटते चमड़ी तक उधेड़ देने को तैयार रहते थे। प्रश्न नंबर हमारा फोर्थ है, स्काउट परेड करते समय लेखक अपने को महत्वपूर्ण आदमी फौजी जवान क्यों समझने समझता था? इसका आंसर है, लेखक गुरदयाल सिंह फौजी बनना चाहता था। उसने फुल बूट और शानदार वर्दी पहने लेफ्ट राइट करते फौजी जवानों की परेड को देखा था। इसी कारण स्काउट परेड के समय धोबी की धुली हुई वर्दी, पॉलिश किए हुए बूट तथा जुराबों को पहनकर वह स्वयं को फौजी जवान समझने लगता था। स्काउट परेड में जब पीटी साहब लेफ्ट राइट की आवाज़ या फिर मुंह की सीटी बजाकर मार्च करवाया करते थे तथा उनके राइट टर्न, लेफ्ट टर्न या अबाउट टर्न कहने पर लेखक अपने छोटे छोटे बूटों की एड़ियों पर दाएं बाएं या फिर कदम पीछे, एक कदम पीछे मुड़कर बूटों की ठक ठक की आवाज़ करते हुए स्वयं को विद्यार्थी न समझ करके वे अपने आप को एक महत्वपूर्ण फौजी जवान समझते थे। प्रश्न नंबर हमारा फिफ्थ है, हेड मास्टर शर्मा जी ने पीटी साहब को क्यों मुअत्तल कर दिया था? आ, मतलब उसको निलंबित क्यों कर दिया गया था? तो यहाँ इसका जो आंसर है, पीटी साहब चौथी कक्षा के लड़कों को फारसी पढ़ाते थे। वे विद्यार्थियों को शब्द रूप पढ़ने पर बल दिया करते थे। एक दिन जब कक्षा के विद्यार्थियों दिए गए शब्द रूप याद करने को ना आए, जब शब्द रूप उनको दिए थे तो उन्होंने याद नहीं किए तो पीटी साहब ने उन्हें क्रूरतापूर्ण ढंग से मुर्गा बनाकर पीठ ऊँची करने का आदेश दिया। सजा के कारण कई लड़के गिर गए। तभी हेडमास्टर साहब वहाँ आ गए और उन्होंने यह सारा दृश्य अपनी आँखों से देखा। पीटी सर की जो बर्बरता थी, जो असभ्यता थी, उस पर वे उत्तेजित होकर क्रोध में आकर उन्होंने तत्काल उन्हें निलंबित कर दिया। प्रश्न नंबर सिक्स्थ है कि लेखक के अनुसार उन्हें स्कूल खुशी से जाने की जगह न लगने पर भी कब और क्यों स्कूल जाना अच्छा लगने लगा? तो इसका जो आंसर है, Sapno ke se Din पाठ के लेखक गुरदयाल सिंह के अनुशासन उन्हें तथा उनके साथियों को बचपन में स्कूल जाना अच्छा नहीं लगता था। चौथी कक्षा तक कुछ लड़के को छोड़कर अन्य सभी साथी रोते चिल्लाते हुए स्कूल जाया करते थे। स्कूल में धोबी पिटाई और मास्टरों की डांट फटकार के कारण स्कूल उन्हें एक नीरस व भयानक स्थान प्रतीत होता था, जिसके प्रति उनके मन में एक भय सा बैठ गया था। इसके बावजूद कई बार ऐसी स्थितियाँ आती जब उन्हें स्कूल जाना अच्छा भी लगता था। यह मौका तब आता जब उनके पीटी सर स्काउटिंग का अभ्यास करवाते थे। वे पढ़ाई लिखाई के स्थान पर लड़कों के हाथों में नीली पीली झंडियाँ पकड़ा देते थे। वे वन टू थ्री करके इन झंडियों को ऊपर नीचे करवाते थे। हवा में लहराती यह झंडियाँ बड़ी अच्छी लगती थी। अच्छा काम करने पर पीटी सर की शाबाशी भी मिलती थी। तब यही कठोर पीटी सर बच्चों को बड़े अच्छे लगने लगते थे जब उन्हें वो शाबाशी देते थे। ऐसे अवसर पर स्कूल आना अच्छा व सुखद प्रतीत होता था। तो आपने यहाँ वन टू सिक्स प्रश्नों के उत्तरों को देखा और आपको ये समझ में आ गए होंगे। धन्यवाद।